Assalamu alaikum dear class 6 students. I am teacher Waqar Yasin from UPS Turkapora. आज हम हिस्ट्री का lesson Kingdoms Kings And Early Republic इस लेसन को आगे कंटिन्यू करने जा रहे हैं। और आज जो हमारा पहला सब टॉपिक है that is political organisation. Political organisation या जो सियासी तंजीम थी, सियासी स्ट्रक्चर था महाजनपदास का, वो कैसा था। प्यारे बच्चों, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन अगर हम देखें महाजनपदास का, तो वो दो हिस्सों में ऑर्गेनाइज्ड था। एक मोनार्की बेस्ड था और दूसरा रिपब्लिकन सिस्टम बेस्ड था। जो monarchy system based political organisation उस वक्त राइज थी महाजनपदास में, उसके हिसाब से मोनार्की में किंग हेड होता था स्टेट का, यानी स्टेट को रूल करता था किंग। मगधा स्टेट इसकी एक एग्जाम्पल थी जिसको एक किंग रूल करता था। दूसरा सिस्टम था रिपब्लिकन सिस्टम का। रिपब्लिकन सिस्टम में स्टेट को रूल करता था एक इलेक्टेड चीफ, जिसे लोग इलेक्ट करते थे और इसे गणपत कहा जाता था। मलाज इसकी एक एग्जाम्पल थी। स्टेट को चलाने के लिए या महाजनपदास को चलाने के लिए टैक्सेशन काफ़ी अहम था। तो देखते हैं टैक्सेशन का सिस्टम क्या था। महाजनपदास को बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी की ज़रूरत थी, इसलिए इन्होंने इम्पोज किए टैक्सेस। वन सिक्स्थ यानी वन बाय सिक्स टैक्स इन्होंने फिक्स किया क्रॉप्स पे, फसलों पे। क्राफ्ट्स पर्सन्स जो चीज़ें बनाते थे हाथों से, उन पे टैक्स लगाया गया। हर्डर्स पर भी टैक्स लगाया गया और जो चीज़ें बेची या खरीदी जाती थी ट्रेड के ज़रिए, उस पर भी टैक्स लगाया गया। इसके अलावा हंटर्स और गैदरर्स पर भी टैक्स के हिसाब से इनसे फॉरेस्ट प्रोड्यूस मांगा जाता था, वो इन्हें राजा को देना पड़ता था as a tax, as a tribute.
अब हम आते हैं agriculture agricultural system of Mahajanapadas यानी महाजनपदास में एग्रीकल्चरल सिस्टम कैसा था, ये हम देखते हैं। दो मेजर चेंज लाई गई, इंट्रोड्यूस कराई गई एग्रीकल्चर में। एक तो ये रैपिडली चेंज लाया गया प्लोशेयर्स में, यानी जो जिसे ज़मीन जोता जाता था वो पहले लकड़ी का होता था, इसमें चेंज लाया गया, ये आयरन के इस्तेमाल में आने लग गए, यानी कि लोहे के। सेकंड, दूसरा चेंज एग्रीकल्चर में क्या लाया गया, लोगों ने पैडी को ट्रांसप्लांट करना स्टार्ट कर दिया तेज़ी से। ये दो चेंज देखी गई एग्रीकल्चर सिस्टम में। अब देखते हैं वर्णा सिस्टम क्या था महाजनपदास का। प्यारे बच्चों, वर्णा का मतलब है संस्कृत में ग्रुप, जमात के। वर्णा से डिसाइड होता था एक इंसान का ग्रुप क्या है, ये बर्थ पर बेस्ड नहीं होता था वर्णा सिस्टम या वर्णा। लेकिन ग्रेजुअली लेटर वैदिक एज में वर्णा सिस्टम जो है ये चेंज हो गया और ये कास्ट सिस्टम में ये तब्दील हो गया लेटर वैदिक एज में। ब्राह्मण्स जो थे, जो चार वर्णास हैं, ब्राह्मण, क्षत्रियास, वैश्यास एंड शूद्रास, तो ये चार जो वर्णास थे इसके हिसाब से ब्राह्मण्स का काम था नॉलेज इम्पार्ट करना, तालीम देना और नॉलेज को फैलाना, इल्म को फैलाना। क्षत्रियास का काम था रूलर्स का, ये रूल करते थे लोगों पे। वैश्यास का काम था ये ट्रेडर्स थे, ट्रेड करते थे। और शूद्रा सबसे नीच कास्ट के माने जाते थे, ये स्लेव्स का इनसे काम लिया जाता था, यानी गुलामों का, और इनको एंट्री नहीं दी जाती थी मेन स्ट्रीम में, यानी जो मेन स्ट्रीम हो गए ये ब्राह्मण्स, क्षत्रियाज, वैश्याज, इनके जो उनका जो कल्चर था, इनका जो इनके जो कस्टम्स थे, इनका जो रहन सहन था, इसमें इनको एंट्री नहीं मिलती थी शूद्रास को। ठीक है, <clears throat> next लेक्चर में हम मगधा एंड वाजी जाएंगे और इन दोनों स्टेट्स को, पुरानी स्टेट्स को जानेंगे। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।